हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में आप जो है swipe fingerprint for notification setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये swipe fingerprint for notification setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने mobile फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, सिस्टम पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको जेस्चर का ऑप्शन मिलेगा, जेस्चर पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद जेस्चर के इस पेज में आपको ऑप्शन मिल जाएगा Swipe fingerprint for notification का, ठीक है, इसे सिलेक्ट करना है। अब आपको जो है Swipe fingerprint for notification के ठीक सामने आपको एक बटन मिलेगा, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लू कलर में ऑन हो जाएगा, यानी कि आपकी swipe fingerprint for notification setting enable हो जाएगी, ठीक है। अभी सेटिंग इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। आपके mobile फ़ोन के जो बैक साइड पे जो fingerprint sensor होता है ना, उस सेंसर पे आपको ऊपर से नीचे की साइड उंगली को इस तरीके से स्लाइड करना है, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, यहाँ पर मैं उंगली को स्लाइड करूंगा तो मेरा notification panel ओपन हो जाता है। अब उंगली को नीचे से ऊपर की साइड में स्लाइड करना है, ठीक है, fingerprint sensor पे। तो इससे क्या होगा, देखिए notification panel ऊपर चला गया। तो ये सेटिंग जो है ना इनेबल करने के बाद ये सेटिंग ऐसे काम करती है आपके Lava Z sixty one Pro Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूं आपके mobile फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने mobile फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है Swipe fingerprint for notification, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा Swipe fingerprint for notification, ठीक है। तो इसे आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या, आपका mobile फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके mobile फ़ोन में।